हरे कृष्णा। सभी भक्तों का आज के श्रीमद् भागवतम कक्षा में स्वागत है। आज हम श्रीमद् भागवतम के तीसरे स्कंद के 21वें अध्याय पर चर्चा कंटिन्यू करेंगे। उस अध्याय के हम लोग श्लोक क्रमांक 12 तक कल हम चर्चा आ, किया था। आज हम श्लोक क्रमांक तेरह से चर्चा शुरू करेंगे। तो भागवतम का जो श्लोक है उसको हम दोहराएँगे, उसका शब्दार्थ, उसका अनुवाद और his divine grace A C Bhakti Vedanta Swami Srila Prabhupada के द्वारा जो परपोर्ट लिखा गया है उसको भी हम पढ़ेंगे और आगे के श्लोक हम एक एक कर करके चर्चा करते जाएँगे। हरे कृष्ण। श्लोक क्रमांक तेरह। ऋषि उवाच जुष्टं बताध्याखिलसत्त्वराशे संसिध्यमक्षणोस्तव दर्शनार्णः। यद्यर्शनं जन्म विरीड्य सद्वी रासाशते योगिनरूढयोगः।
ऋषि ही उवाच, यानी कि यहाँ पर जो कर्दम मुनि भगवान को अपना प्रार्थना अर्पण कर रहे हैं। तो इन प्रार्थनाओं में हम लोग देखेंगे कि किस प्रकार भगवान का दर्शन होने के बाद वो अपना प्रार्थना अर्पण करते हैं। तो ये श्लोक क्रमांक तेरह से लेकर बाईस तक कर्दम मुनि भगवान को ये प्रार्थना अर्पण करते हैं। श्लोक क्रमांक तेरह का शब्दार्थ भी हम देखेंगे। तो ऋषि ही उवाच, ऋषि ने कहा, जुष्टम प्राप्त किया जाता है, बत आह अद्य अब अखिल सभी सत्व सद्गुणों का राशे जो आगार हैं, संसिध्यम पूर्ण सफलता, अक्षण हो दोनों नेत्रों का, तब तुम्हारे दर्शनात् दर्शन से न
हमारे द्वारा यत जिसका दर्शनम दर्शन जन्म भी ही जन्म के द्वारा इद्य हे पूज्य स्वामी सद्भि ही क्रमशः पद को प्राप्त आशा सते महत्वाकांक्षा रखते हैं योगी न योगी रूढ़ योगा योग में सिद्धि प्राप्त। कर्दम मुनि ने कहा, हे परम पूज्य भगवान, समस्त अस्तित्वों के आगार आपका दर्शन प्राप्त करके मेरी दर्शन की साध पूरी हो गई। महान योगीजन बारंबार जन्म लेकर गहन ध्यान में आपके दिव्य रूप का दर्शन करने की आकांक्षा करते रहते हैं। तात्पर्य his divine grace Shri Bhakti Vedanta Swami Srila Prabhupada के द्वारा। यहाँ पर श्री भगवान को समस्त सद्गुणों एवं समस्त आनंद का आगार कहा गया है। जब तक सत्वगुण को प्राप्त नहीं हो लिया जाता, तब तक वास्तविक आनंद नहीं मिलता। अतः जब कोई मनसा, वाचा, कर्मणा भगवान की सेवा करता है तो उसे सत्व की परम सिद्धि अवस्था प्राप्त होती है। कर्दम मुनि कहते हैं, आप सद्गुणों या सत्व के नाम से ज्ञात समस्त वस्तुओं के आगार हैं। और यहाँ पर उधर ऐसे समस्त वस्तुओं के आगार हैं और आप सबको, आप आपको अपने नेत्रों के सन्मुख देखकर दर्शन की सिद्धि प्राप्त हुई है। ऐसे कथन विशुद्ध भक्ति परक हैं। भक्त के लिए इंद्रियों की सार्थकता भगवान की सेवा करना में करने में है। आँखों की सार्थकता भगवान के सौंदर्य अवलोकन में है। श्रवणेन्द्रिय की सार्थकता प्रभु के गुणगान सुनने में, जीव भी, जीव की सार्थकता प्रसाद का स्वाद पाने में है। जब समस्त इंद्रियों भगवान की सेवा में लगी रहती हैं तो इस प्रकार की सिद्धि भक्ति योग कहलाती है, जिसका अर्थ होता है भौतिकता में लिप्त इंद्रियों को भगवान की सेवा में लगाना है। जब मनुष्य सभी प्रकार के उपाधिमय बद्ध जीवन से मुक्त होकर भगवान की सेवा में अपने को पूर्ण रूपेण अनुरक्त करता है तो उसकी सेवा भक्ति योग कहलाती है, जिसका अर्थ होता है भौतिकता में लिप्त इंद्रियों को भगवान की सेवा में लगाना। कर्दम मुनि स्वीकार करते हैं कि भक्ति योग में स्वयं भगवान का दर्शन पाना दर्शन की सार्थकता सिद्धि है। कर्दम मुनि ने दर्शन की महान सिद्धि को बढ़ा चढ़ाकर नहीं कहा है। वे इसका प्रमाण प्रस्तुत करते हैं कि जो वास्तव में योग में उन्नत हैं, वे जन्म जन्मांतर श्री भगवान की इस रूप का दर्शन करना चाहते हैं। वे कोई बनावटी योगी न थे जो वास्तव में महान थे। वो वे भगवान के नित्य रूप के दर्शन की ही कामना करते हैं। ओम अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूप कदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकं। वन्देऽहं श्रीगुरो श्रीयुतपदकमलं श्रीगुरून् वैष्णवांश श्रीरूपं साग्रजातं सहगण रघुनाथनितं तं सजीवं साद्वैतं सावधूत परिजनं सहितं कृष्णचैतन्यदेवं श्रीराधाकृष्णपादं सहगणललिता श्रीविशाखान्वितं हे कृष्ण करुणा सिन्धो दीनबन्धो जगत्पते गोपेश गोपिकान्त राधाकान्त नमस्तुते। तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये। वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौरभक्तवृंद। हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे हरे। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि किस प्रकार कर्दम मुनि ये प्रार्थना अर्पण करते हैं भगवान को। कल जो हमने चर्चा किया था श्लोक क्रमांक छः से लेकर बारह तक, उसमें हमने देखा था कि किस प्रकार कर्दम मुनि तपस्या करते हैं छः से लेकर आठ श्लोक तक, फिर नौ से बारह तक किस प्रकार वो भगवान का दर्शन करते हैं, भगवान कैसे गरुड़ के ऊपर विराजमान होकर वहाँ पर आते हैं और उनके चारों भुजा में जो क्या क्या उदाहरण करते हैं, शंख, चक्र, गदा, पद्म इत्यादि, कौस्तुभ मणि और किस प्रकार उनके माला रहता है और कैसे वो पित्त वस्त्र इत्यादि पहनते हैं, जो स्पॉटलेस येलो सिल्क रहता है तो उस टाइप का वो वर्णन किया गया है। और हमने कल ये भी देखा है कि किस प्रकार गृहस्थाश्रम में प्रवेश करने से पहले हमको प्री रिक्विसाइट क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए। तो सबसे पहले हमने देखा था जिस प्रकार कर्दम मुनि ने दस हज़ार साल तक तपस्या किया, उस प्रकार यद्यपि कलयुग में ये संभव नहीं है, फिर भी हमको ब्रह्मचर्य का पालन करना चाहिए गृहस्थाश्रम में प्रवेश करने से पहले। और ये भी आ, हमने चर्चा किया था कि विदुर जी मैत्रेय मुनि के सामने कौन कौन से प्रश्न रखते हैं और ख़ास करके विदुर जी ये जानना चाहते हैं कि माता देवहूति और जो कर्दम मुनि का विवाह किस प्रकार संपन्न हुआ। ये हमने देखा था। ये भी हमारे मन में प्रश्न आया था कि विदुर जी वैरागी होते हुए भी क्यों एक विवाह के ऊपर सुनना चाहते थे और ख़ास करके देवहूति के बारे में। तो हमने ये भी बोला था कि कर्दम मुनि और देवहूति ये दोनों साधारण व्यक्ति तो नहीं थे, ये दोनों असाधारण भक्त थे। इसलिए वो जानते थे कि कोई असाधारण भक्त के प्रसंग में जब हम सुनते हैं तो ज़रूर भगवान का उसमें संपर्क रहता है, ज़रूर भगवान का विषय वस्तु रहता है। इसलिए वो विषय वस्तु वो सुनना चाहते थे, क्योंकि जब इस प्रकार विषय वस्तु को हम सुनते हैं ये हमारे आत्म साक्षात्कार के लिए सहायक होता है। तो ये सब हम कल के विषय वस्तु में चर्चा किया है। तो आज के विषय वस्तु में जो हम देखेंगे कि भगवान जब वहाँ पर गरुड़ जी के ऊपर विराजमान होकर वहाँ पर आते हैं कर्दम मुनि के आश्रम में और उनको दर्शन देते हैं, तो हमने देखा था किस प्रकार वो भगवान को दंडवत प्रणाम करते हैं। दंडवत प्रणाम करके ही वो भगवान को अत्यंत सुंदर सुंदर प्रार्थनाएं अर्पण करने लगते हैं। भक्तों की जो प्रार्थना होते हैं उन प्रार्थनाओं में ज्ञान रहता है। तो इसलिए अपने आप अपना जो मन गढ़न कोई प्रार्थना को हम गाने से अच्छा या बोलने से अच्छा, भक्तों ने जिस प्रकार प्रार्थनाएं की, आचार्यों ने जिस प्रकार भगवान का गुणगान किया, उस प्रकार ही हमको करना चाहिए। तो इसलिए हमको ये कर्दम मुनि का जो प्रार्थनाएं हैं उसको हमको दोहराना चाहिए। जैसे कि पहले श्लोक में बता रहे हैं कि जुष्टम बताध्या खिल सत्व रास ही संसिद्ध मक्षण स्तव दर्शनान, कि आप जो आँखों का जो पूर्णता वो किस प्रकार होगा? आपके दर्शन से ही हो पाएगा। अपने हाथों का पूर्णता किस प्रकार होगा? जब हम भगवान के सेवा में इनको लगाएंगे। हमारे पैरों का किस प्रकार पूर्णता होगा? जब इसको भी जब हम भगवान के सेवा में लगाएंगे, यानी कि इस पैरों के बल से जब हम तीर्थ यात्रा करेंगे। नहीं तो ये जो आंखें जो है ये सब भगवान के दर्शन के बिना क्या हो जाएंगे? जैसे मोर के जो पंख है, पीकक फीदर है, उसमें भी हम आंख देखते हैं, लेकिन क्या प्रयोजन है उस आंख का? उसके बराबर है। तो इसके ऊपर श्रीमद् भागवतम में हम ये पहले भी चर्चा किए हैं कि कैंटो टू में, कैंटो टू में अगर चैप्टर थ्री देखेंगे जिसका शीर्षक है शुद्ध भक्तिमय सेवा में किस प्रकार हृदय परिवर्तन होता है, उसमें हमने ये सब देखा था कि 2.3, 20, 21 और 22 में, तो उस श्लोकों को हम दोहराएंगे कि उनमें किस प्रकार हमारे इंद्रियों को हमने भगवान के सेवा में लगाना चाहिए। 2.3, 20, 21 और 22, क्योंकि इस प्रसंग में कर्दम मुनि यहाँ बता रहे हैं कि आँखों की जो पूर्णता है वो भगवान की दर्शन से ही होता है, तो इस इसलिए इस पर यहाँ पर वो वर्णन कर रहे हैं। तो आगे जाकर बाईस श्लोक तक कर्दम मुनि इस प्रकार भगवान का गुणगान करते हैं, प्रार्थना करते हैं, वो भी हम आगे आगे देखेंगे। तो हमारे जो इंद्रियां हैं, जब हम इनको भगवान की सेवा में नहीं लगाएंगे वो अपने आप नाचेंगे, तो हम इस भौतिक जगत से हमारा उद्धार नहीं हो पाएगा। इसलिए हमारी इंद्रियों को किस प्रकार भगवान के सेवा में लगाना है, यह हमें स्कंद दो में हमने देखा था, जो कि चैप्टर थ्री में जो भक्तिमय सेवा के बारे में हमने चर्चा किया था। आप सबको हम थोड़ा याद दिलाना चाहेंगे उन श्लोकों को, क्योंकि बहुत महत्वपूर्ण श्लोकों हैं इस श्लोकों से रिलेटेड जो है। तो उसमें लिखा गया कि भारम परम पट किरीट जुष्ट मप्यूतमंगम न नमेन्मुकुन्दं सावौ करौ न कुरुते सपयां हरेर्लसत्काञ्चन काङ्गणो वा।
शरीर का ऊपरी भाग भले ही रेशमी पगड़ी से सज्जित क्यों न हो, किंतु यदि मुक्ति के दाता भगवान के समक्ष झुकाया नहीं जाता तो वो केवल एक भारी बोझ के समान है। अगर हम माथा नहीं टेकते हैं भगवान के सामने, दंडवत नहीं करते हैं, वो क्या हो जाता है, एक बोझ के समान हो जाता है। इसी प्रकार चाहे हाथ चमचमाते कंकड़ों से अलंकृत हो, यदि भगवान हरि की सेवा में नहीं लगे रहते हैं तो वे मृत पुरुष के हाथों के तुल्य हैं। तो यहाँ पर वर्णन कर रहे हैं। और आगे के श्लोक में वर्णन किया जा रहा है कि किस प्रकार आंखें, जैसे यहाँ पर कर्दम मुनि बता रहे हैं कि आंखों की पूर्णता किसमें है। भर्याहिते ते नयने नराणां लिंगानि विष्णोर्न निरीक्षतो ये पादौ नृणां तौ द्रुमजन्मभाजौ क्षेत्राणि नानु व्रजतो हरेर्यो। जो आंखें भगवान विष्णु की प्रतीकात्मक अभिव्यक्तियों, उनके रूप, नाम, गुण आदि को नहीं देखती हैं, वे मोर पंख के अंकित आंखों के तुल्य हैं, जैसे अभी हम बता रहे थे। और जो पांव तीर्थ स्थानों की यात्रा नहीं करते हैं, जहां भगवान का स्मरण किया जा सकता है, वे वृक्ष तनों जैसे माने जाते हैं। तो इस प्रकार बताया कि जो पैर अगर तीर्थ यात्रा नहीं करते हैं, अगर हम तीर्थ यात्रा नहीं करते, पैरों को किसके तुलना किया गया है, जो वृक्ष के तनों के समान तुलना किया गया है। तो आगे के श्लोक में जो 2.3.22 है उसमें और सुंदर तुलना किया गया है। जीवंच वो भागवतांगिरेणुं न जातु मर्त्यो विलवेत यस्तु श्रीविष्णुपद्या मनुजस्तुलस्याः शोषञ्च वो यस्तु न वेदगन्धम। जिस व्यक्ति ने कभी भी भगवान के शुद्ध भक्त की चरण धूलि अपने मस्तक पर धारण नहीं की, वो निश्चित रूप से शब्द है। तथा जिस व्यक्ति ने भगवान के चरण कमलों पर चढ़े तुलसी दलों की सुगंधि का अनुभव नहीं किया, वो श्वास लेते हुए भी मृत शरीर के तुल्य है। तो इस पर यहाँ पर नाक, अपना जो नासिका को किस प्रकार भगवान की सेवा में संलग्न करना चाहिए, तो हमको तुलसी दल जो भगवान का अर्पण रहता है या जो भी पुष्प अर्पण रहता है, उसको हमको क्या करना चाहिए, सूंघना चाहिए। इसलिए जब आरती होता है तो पुजारी जो पुष्प अर्पण करता है उसको देते हैं और फिर हम प्रभुपाद को दिखा के उसको हम सूंघते हैं। तो इस प्रकार अगर वो नाक यही ये काम नहीं कर रहा है, उस सेवा में संलग्न नहीं, नहीं है, वो किस प्रकार का है, वो सांस लेते हुए भी मृत्यु है।
तो सांस लेते हुए भी वो डेड बॉडी है। और इस पर यहाँ पर बताया गया है कि जिस व्यक्ति ने कभी भी भगवान के शुद्ध भक्त की चरण धूलि अपने मस्तक पर धारण नहीं किया है, वो निश्चित रूप से डेड बॉडी है। इस प्रकार यहाँ पर देखते हैं। तो ये जो भक्तों के जो प्रार्थनाएं हैं ये बहुत महत्वपूर्ण है। तो आगे भी प्रभुपाद बताते हैं कि हमको किस प्रकार भगवान का भक्ति में, ये भक्तिमय सेवा में इन इंद्रियों को हम सेवा में लगाना चाहिए। तो आज हम चेष्टा करेंगे कि इन प्रार्थनाओं तक पहुंच जाए, ताकि कल हम जब चर्चा करेंगे तो हमको भगवान क्या क्या बोलते हैं फिर आके कर्दम मुनि को, वो सब हम देखेंगे। श्लोक क्रमांक चौदह, श्लोक क्रमांक चौदह में हम देखते हैं कि ये मायया ते हतमेधसस्त्व पादारविन्दं भवसिन्धुपोतम् उपासते कामलवायते सां राशि सकामार्निरये पियेस्यु। आपके चरण कमल सांसारिक अज्ञान के सागर को पार करने के लिए सच्चे पोत या नाव के तुल्य है। माया के वशीभूत केवल अज्ञानी पुरुष ही इन चरणों की पूजा इंद्रियों के क्षुद्र तथा क्षणिक सुख की प्राप्ति हेतु करते हैं, जिनकी प्राप्ति नरक में सड़ने वाले व्यक्ति भी कर सकते हैं। तो भी हे भगवान, आप इतने दयालु हैं कि उन पर भी आप अनुग्रह करते हैं। तो यहाँ पर भगवान का गुणगान करते हैं कर्दम मुनि कि जो भी भौतिक इच्छा इच्छा का जो लालच लालसा उसके मन में है, तभी आप उसको कृपा करते हैं। जो माया के वशीभूत है तब भी उसको आप कृपा करते हैं। आपने इस जगत में इतनी सुविधा जो दी है वो केवल इसलिए है कि किसी ना किसी कारण आप उन जीवों का उद्धार करें। किसी ना किसी प्रकार वो अगर आपका भक्ति करें, आपका दर्शन करें, आपकी भक्तिमय सेवा में जुड़े रहें, तो भी आप उसको उद्धार कर देते हैं। तो यहाँ पर और एक वर्णन करते हैं कि जो कि इंद्रियों के छिद्र तथा क्षणिक सुख की प्राप्ति हेतु करते हैं, आपकी अगर पूजा वो करते कोई भौतिक इच्छा लेकर करता है तो भी आप उसका उद्धार करते हैं। जिनकी प्राप्ति नरक में सड़ने वाले व्यक्ति भी कर सकते हैं, तो भी हे भगवान आप इतने दयालु हैं कि उन पर भी आप अनुग्रह करते हैं।
तो आप सब पूछ रहे होंगे इस प्रकार क्यों कर्दम मुनि बता रहे हैं? क्योंकि आगे भी कर्दम मुनि ऐसा एक चीज मांगने वाले हैं। तो आप सोच रहे होंगे दस हजार साल उन्होंने तपस्या किया और भगवान का भक्ति आगे भी किया, उन्होंने सिद्धि प्राप्त करके योग की, तो भी उनके मन में क्यों भौतिक इच्छा है? इसलिए है क्योंकि ब्रह्मा जी का आदेश है कि आगे आपको संतान उत्पत्ति करके ये सृष्टि को बढ़ाना है। इसलिए उनके आदेश को मानकर ये आगे चल के भगवान को ये प्रार्थना अर्पण करते हैं। श्लोक क्रमांक पंद्रह। तथा स चाहं परिवोढुकामः समानशीलां गृहमेधधेनुम् उपेयिवान्मूलमशेषमूलं दुराशय काम दुदांगगिप्रपश्य। अतः मैं भी ऐसे समान स्वभाव वाली कन्या से विवाह करने की इच्छा लेकर आपके चरण कमलों की शरण में आया हूँ, जो मेरे विवाहित जीवन में मेरी काम इच्छाओं को पूरा करने में कामधेनु के समान सिद्ध हो सके। आपके चरण प्रत्येक वस्तु को वस्तु के देने वाले हैं, क्योंकि आप कल्प वृक्ष के समान हैं। देखिए, हम जैसे बता रहे थे अभी क्यों भगवान के इस प्रकार गुणगान कर रहे हैं कर्दम मुनि, इस श्लोक में वर्णन किया गया है। तो भगवान से क्या मांग मांग रहे हैं अभी यहाँ पर कर्दम मुनि कि मेरे को या मुझे ऐसे कन्या से मैं विवाह करना चाहता हूँ जो मेरे जैसे हो। तो कोई प्रश्न कर सकता है, दस हजार साल तपस्या किया था क्या इसके लिए? शिव जी का क्यों पूजा नहीं किया उन्होंने? आजकल हम देखते हैं हर सोमवार को लाइन लगा रहता है, तो शिव जी का क्यों पूजा नहीं किया? ये भी आगे के श्लोक में वर्णन किया गया है कि वो भगवान का भक्ति क्यों किया इसके लिए। भगवान का आदेश था, ब्रह्मा जी का आदेश था कि भगवान की आप भक्ति करो। भक्ति किस लिए करो? आगे आपको सृष्टि बढ़ाना है। आगे सृष्टि बढ़ाने के लिए उनको एक कन्या की आवश्यकता थी, एक अपने पत्नी की आवश्यकता थी, तो इसलिए उन्होंने भगवान से ये प्रार्थना की मेरे जैसे है, ताकि मेरे जो भक्ति में सेवा है उसमें वो सहायक हो। तो इसलिए जैसे कि हम कल की चर्चा में हमने देखा था कि गृहस्थाश्रम में प्रवेश करने से पहले जो प्री रिक्विजिट क्वालिफिकेशन है वो सबसे पहले होना चाहिए ब्रह्मचर्य जीवन। उसके उपरांत जब हम एक गृहस्थाश्रम प्रवेश कर, करने से पहले और एक चीज़ में हम लोग ध्यान देना चाहिए, वो है किस प्रकार कन्याओं को हम चुनना चाहिए। यहाँ पर हम देखते हैं कि मेरे जैसे वो बता रहे हैं, क्योंकि वो भक्ति में सेवा कर रहे हैं, ऐसे कोई अगर भक्त है जो भक्ति करती है तो ऐसे कन्या की मेरे को आवश्यकता है। तो इसलिए हमको यहाँ पर सीखना चाहिए। जैसे आजकल हम देखते हैं कि कोई भक्त भी है तो जो गृहस्थाश्रम प्रवेश करने वाले हैं वो एस्ट्रोलॉजी, हॉरोस्कोप, इसमें बहुत चर्चा करते हैं, या इसका चौंसठ गुण है वो मैच नहीं कर रहा है, इसका बत्तीस गुण है वो मैच नहीं कर रहा है। तो रिसेंटली हमने एक भक्तों से बात किया था, वो अभी गृहस्थाश्रम में प्रवेश करने वाले हैं। वो पूछ रहे थे प्रभु जी कि आपने जो जो आपने बताया कि जो जो कैंडिडेट है वो सब क्या है कि वो बोले थे सिक्सटी फोर से सेवन पॉइंट फाइव मैच हुआ, तो इसलिए उन्होंने मना कर दिया। तो वो सब चक्कर में ज़्यादा ना पड़ के हमको ये देखना चाहिए वो भक्ति में हमारे कितने सहायक होगी, खास करके जो भक्त गृहस्थाश्रम में प्रवेश करने वाले हैं और जो ऑलरेडी हम लोग प्रवेश कर चुके हैं, भक्ति में है, भगवान का भक्ति कर रहे हैं, प्रभुपाद के मिशन में है, प्रभुपाद के आंदोलन में है अभी हम लोग, तो अभी हम लोग जो हमारे यंग जनरेशन के हैं, जो भक्त हैं, उनको हम ये मार्गदर्शन कर सकते हैं कि ये भागवतम में लिखा है किस प्रकार भक्ति में जो सहायक होगी उसी प्रकार कन्या को हम लोग स्वीकार करना चाहिए। तो आगे के श्लोक में जैसे हम देखेंगे श्लोक क्रमांक सोलह, प्रजापतेस्ते वचसाधिसतन्या लोक किलायं कामहत्वनुबद्धः अहं च लोकानुगतो वहामि बलिं च शुक्ला निमिषाय तुभ्यं। हे भगवान, आप समस्त जीवात्माओं के स्वामी तथा नायक हैं। आपके आदेश से सभी बद्ध जीव मानो डोरी से बंध कर अपनी अपनी इच्छाओं की तुष्टि में निरंतर लगे रहते हैं। उन्हीं का अनुसरण करते हुए हे धर्ममूर्ति, शाश्वत काल रूप आपको मैं भी अपनी आहुति अर्पण करता हूँ। देखिए कर्दम मुनि किस प्रकार भगवान का गुणगान करते हैं। वो बोलते हैं मैं अपने आप को आहुति कर देता हूँ, I am fully surrendered unto you. तो इसलिए हम लोगों को इस प्रकार किसी भगवान का शरण लेना चाहिए, परंतु कोई बोल सकता है भगवान तो जैसे कर दे पास भगवान आए, हमारे पास तो आए नहीं, हमारे पास नहीं आए तो उनका जो भक्ति कर रहे हैं, शिक्षा गुरु, दीक्षा गुरु, वरिष्ठ वैष्णव, उनका शरण लेना चाहिए हमको इस प्रकार गृहस्थ आश्रम में प्रवेश करने से पहले। और यहाँ पर एक सुंदर बात ये बता रहे हैं कि भक्त जो होता है या वो काल का कोई प्रभाव उस पर नहीं होता है। क्योंकि काल का प्रभाव क्यों नहीं होता है? क्योंकि जैसे हम बोलते हैं कि जो भक्ति नहीं करता है उसको काल पकड़ता है, यानी कि उसको वो काल के माया जाल में आ जाता है। परंतु जो भक्त होता है वो काल के माया जाल में नहीं आता है। तो कोई प्रश्न कर सकता है क्या भक्त मरते नहीं है? भक्त मरते हैं, परंतु उनका जो दिशा है वो किन के ओर है? भगवान के ओर है। जब कोई अभक्त रहता है वो हमेशा एक ना एक दिन एक दिन एक दिन उसका कम हो जाता है, और जो भक्त होता है उसका डे बाय डे क्या होता है, वो भगवान के निकटतर होता है। जो अभक्त होता है वो काल के निकटतर होता है। तो इसलिए हमको ये समझना चाहिए और भक्ति हमको जरूर करना चाहिए। तो आगे के श्लोक में जो प्रार्थना अर्पण करते हैं वो भी काफ़ी महत्वपूर्ण प्रार्थना है। लोकां च लोकानुगतान् पशुंश्च हित्वा श्रितास्ते चरणातपत्रं परस्परं तो गुणवाद सिद्धु पीयूषनिर्यापितदेहधर्मः। फिर भी जिन पुरुषों ने रूढ़ सांसारिकता तथा इनके पशुतुल्य अनुयायियों का परित्याग कर दे, कर दिया है और जिन्होंने परस्पर विचार विनिमय के द्वारा आपके गुणों तथा कार्यकलापों के मादक अमृत सुधा पान करके आपके चरण कमलों की छत्र छाया ग्रहण की है, वे भौतिक देह की मूल आवश्यकताओं से मुक्त हो सकते हैं। तो इस पर इस प्रकार यहाँ पर ऑप्शन की बात कर रहे हैं कर्दम मुनि कि अगर किसी ने भी सांसारिकता या सांसारिक जीवन यापन कर लिया है, पशुतुल इत्यादि वो सब कर रहे हैं, बट फिर भी धीरे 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 अगर वो सबको परित्याग कर देता है और जो अमृत सीधा पान करके आपकी चरण कमलों की छत्र छाया ग्रहण करते हैं, वो क्या करते हैं, मुक्त हो सकते हैं यहाँ पर। तो इसलिए भगवान का जो चरण कमल है कमल है उसको उसमें हम लोग शरण लेना चाहिए। इसमें गोविंद चरण, भगवान के जो चरण कमल है, इतने क्या क्या चिन्ह है, इसके ऊपर भी बहुत सारे एक सेमिनार है। तो कभी मौका मिलेगा तो हम इसके ऊपर चर्चा करेंगे। तो इसलिए भगवान का चरण कमलों का हम लोगों का आश्रय लेना चाहिए। तो यहाँ पर एक अंतिम श्लोक के ऊपर हम चर्चा करके आज की ये इस कक्षा को हम लोग विराम देंगे। न ते जराक्षभ्रमिरायुरेषां त्रयोदशारं त्रिशतं षष्टिपर्व षण्यमनन्तच्छदीयत्रियाणाभि करालस्त्रोत्त जगदाच्छिदधावत्। आपका तीन नाभि वाला जो काल चक्र अमर ब्रह्म की धुरी के चारों ओर घूम रहा है, इसमें तेरह तिलियां, तीन सौ साठ जोड़, छः परिधियां तथा उस पर अनंत पतियां पिरोई हुई है। यद्यपि इसके घूमने से संपूर्ण सृष्टि की जीवन अवधि घट जाती है, किंतु यह प्रचंड वेगवान चक्र भगवान के भक्तों की आयु का स्पर्श नहीं कर सकता है। इस प्रकार जो काल चक्र है उसके बारे में यहाँ पर वर्णन कर रहे हैं। और हमने पिछले श्लोक में ये देखा था कि किस प्रकार वो आ, बोलते हैं कि यहाँ पर आ, आ, कैसे काल जो है, जैसे भक्त जो है वो धीरे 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 भगवान के निकटतर हो जाता है, जो अभक्त जो है वो काल के निकटतर हो जाता है। तो इस प्रकार आ, हम लोग देखते हैं कि भगवान का जो आ, कृपा है वो भक्तों के ऊपर तो रहता ही है। इसके उपरांत अगर कोई भक्ति करने की एक स्टेप भी लेता है, प्रयास करता है, तो भगवान सौ स्टेप या हज़ार स्टेप लेते हैं। और इन सुंदर प्रार्थनाओं से हमको ये सीख लेना चाहिए कि गृहस्थाश्रम में प्रवेश करने से पहले हमको इन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। क्या क्या? ब्रह्मचर्य का पालन, दूसरा यानी कि तपस्या करना, दूसरा किसी भक्तों का, यहाँ पर तो भगवान का शरण लिया कर्दम मुनि ने, बट हमको क्या करना चाहिए इस भौतिक जगत में? किसी वरिष्ठ वैष्णव का, किसी शिक्षा गुरु, दीक्षा गुरु, इनका शरण लेना चाहिए। तीसरा, हमको कर्दम मुनि जैसे प्रार्थना अर्पण करे भगवान को, ऐसे हम लोग आतुरता से भगवान को प्रार्थना करना चाहिए, ताकि जो गृहस्थ आश्रम में हम प्रवेश कर रहे हैं उसमें जो जिसको हम स्वीकार करेंगे वो सहायक हो। जो मूल लक्ष्य जो है वो भगवान केंद्र में होना चाहिए और भक्ति में सेवा ही होना चाहिए। गृहस्थ आश्रम सिर्फ भोग के लिए नहीं होना चाहिए। तो ये सब हमको प्रार्थना करते हुए ये सब हमको जो निष्पत्ति, जो डिसीज़न लेना चाहिए। आगे इसके ऊपर और सुंदर सुंदर प्रार्थनाएं हैं जो कि कल की कक्षा में हम लोग विस्तारित रूप से इसका चर्चा करेंगे। और फिर श्लोक क्रमांक तेईस से हम देखेंगे कि इस प्रकार भगवान कर्दम मुनि के पास आकर क्या-क्या बोलते रहते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। हरे कृष्णा।